जैहिन साथियो बेलकम टू सेल्प स्टेडी किलासेस बिस सुमिच जैन यूटूब चनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज हम पढ़ने वाले हैं भारती अंत्रिक्ष कारिकरम का इतिहास और यह भाग दो है बरग 3, MPTET बरग 3 के एकजाम में आपका एक टॉपक है परियावरण का अंत्रिक्ष बिज्ञान ठीक है उसी के बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं आपके अंत्रिक्ष बिज्ञान के दो पार्ट जो है अपलोड हो चुके हैं पहला तो है आपके अंत्रिक्ष बिज्ञान कों का परिचाए ठीक है बोजरूर देखें दूसरा आपका इसका पार्ट है उसके बारे में भी बहुत बताया है और तीसरा एक पार्ट है ठीक है तो बोजरूर देखें पूरा परेयाबरण की जो है एक पलेलिस्ट है उसमें पूरी बिस्तरित और जो आपकी टेस्ट सीरेज है उसको बताया गया तो पलेलिस्ट में परेयाबरण जरूर पढ़ लें ठीक है तो आजका वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम ग्रूप से नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम ग्रूप से जुड़े हैं जहां पर आपको ये वाली पीडियाप और जितनी भी पीडियाप होगी सारी की सारी पीडियाप प्रेशित की जाती हैं तो टेलीग्राम ग्रूप में अवस्त जुड और बचाओ अवसकता को पूरा करने के लिए इसरो द्वारा सुरू किये गए बहुत देशिय भू इस्तिर उपगरहों की एक स्रंकला है कौन सी इंसेट स्रंकला अब आपको याद रख लेना ठीक है और इसरो की बात आई है तो इसरो का मुख्याले कहाँ पर है बैंगरूर में ये चीज सभी को याद रख लेना है आप से पूछा जाएगा इसरो का मुख्याले कहाँ है तब आपका उत्तर होनी चाहिए बैंगरूर में ठीक है और बरतमान जो अध्यक्ष है वो कौन है आल इंडिया रेडियो और दूरदर्सन का सन्युक तो उपकराम है कौन सा ये जो अठारा सो तेरानमे में किया गया कमिशन इंसेट ठीक है तो ये चीज आपको याद रखनी है आई आर एस आई आर एस के बारे में जाने भारती रेमोट से ऐसे सिंग उपकरा है आई आर एस प्रतिवी अबलोकन उपकरामों की एक स्रंकला है जो इस रोद वारा निर्मित लांच और रख रखाओ किया गया है कौन सी आई आर एस आई आर एस के बारे में अगर आपसे पूचा जाता हूँ कि निम्न में से बताईए आई आर एस क्या है तब आपका उत्तर होने चाहिए कि भारती रेमोट से ऐसे सिंग उपकरा है आई आर एस जो है वो प्रतिवी अबलोकन उपकरामों की ये क्या है स्रंखला है सबी को याद रख लेना है जिसे क्या कहा जाता है IRS कहा जाता है है ना अब IRS स्रंखला देश को remote sensing से वाए परदान करती है भारती remote sensing उपगरह परणा लिया आज दुनिया में आपरेशन में नागरे को पियोक के लिए remote sensing उपगरहों का सबसे बड़ा संगरह है ठीक है IRNSS इनके बारे में पूछा जाएगा आपसे कि यह क्या है IRNSS क्या है इसके अंतरगत क्या होता है तो IRNSS भारत द्वारा बिक्सित 133 छेत्रिये navigation satellite system है तो आपसे पूछा जाएगा कि IRNSS क्या है तो चार बिकल्प आपके सामने होंगे तब आपको पता होने चाहिए एक 106 छेत्रिये navigation satellite system है IRNSS टीक है तो यहां से इतने ऐसे question बनेंगे आपके एभारत में उपयोग करताओं के लिए 60 किस्तिती सूचना सेवा प्रदान करने के लिए design किया गया है और साथ ही इसकी सीमा 1500 किलूमीटर तक फैला हुआ चेत्र है जो इसका प्रात्मिक सेवा चेत्र है ठीक है IRNSS दो प्रकार की सेवा प्रदान करेगा जैसे कि मानक इस्तिती सेवा SPS और प्रप्रति बंदित सेवा RS तो आपको याद रख लेना है कि जो IRNSS एक कितनी प्रकार की सेवा प्रदान करता है दो प्रकार की करता है SPS और RS ये चीज़ याद रखनी है भारती अद्रक्ष अनुसंगठान संगठन द्वारा बिस्तित एक स्वायत छेत्री उपकरह नेविगेशन प्रणाली है जो भारत सरकार के कुल ने अंत्रन में है इस तरह कि नेविगेशन सिस्टम की आवसकता इस थत्त से प्रेरित है कि गिलोबल नेविगेशन सेटिलाइट सिस्टम जैसे GPS की पहुँच सत्रुता पूर्ण स्तितियों में गारंटी नहीं है अनवेशन या फिर चंद्रयान ठीक है चंद्रयान के बारे में जानेंगे इस से question आपके जरूर पूछे जाएंगे ठीक है चंद्रयान फस्ट के बारे में देखें चंद्रमा पर भारत का पहला मिसन था चंद्रयान फस्ट मानव रहित चंद्र अनवेशन मिसन में चंदर और वीटर और चंदरमा इंपेक्ट प्रोब नामक एक प्रभावकार सामिल थे है ना तो 22 अक्टूबर 2008 को हरी कोटा के 37 धवन अंतरिक्ष केंद से जो है बाहन को 8 नवंबर 2008 को चंदर कक्षा में डाला गया था इसने औरक्त निकट और नरम और कठोर एक्सरे आवरतियों के लिए उच्च रिजोल ड्यूशन के रिमोट सेसिंग उपकरन दिखाई दिये तो आपको याद रख लेना आपसे पूचा जाएगा कि जो चंदरियान प्रिथम था ये कब लांच किया गया था तब आपका उतर होगा 22 अक्टूबर 2018 को कहां से सिरी हरी कोटा जिसे की 37 धवन अंतरिक्ष के अंदर कहा जाता हो और ये कहां पर है तो ये 37 धवन अंतरिक्ष के अंदर आंदर प्रदे से सभी को याद रखना है ठीक है 8 नमंबर 2008 को चंदरियान फर्ष्ट लांच किया गया था और चंदरियान टू किया गया था 22 जुलाई 2019 को ये सभी को याद रख लेना है ठीक है हाँ इसकी 312 दिनों की परिचालन अबदी जो है दो सार की योजनावद्ध की दुरन इसने अपनी रासाइनिक बिसेस्ताओं तीन आयामी इस्तला किरती का पूरा नक्सा बनाने के लिए चंदर सतह का सरवेक्ष्ण किया है तो ये सारी की सारी चीज़ें जो मैं आपको बता रहा हूँ कि ये पूँचा जाएगा उसको नोटस अगर कर सको तो कर लेना अब मंगल यान भी देख लेते हैं मंगल यान के बारे में ये अंतरेक्ष्ण में बहुत चर्चा में रहा था मंगल और्वीटर मेंसन M.O.M. जिससे अनौप चारिक रूप से मंगल यान के रूप से जाना जाता है अब आपसे मंगल यान का पूँचा जाएगा कि इसमें पूरा फुलपाम क्या है तो मंगल और्विटर मिसन M.O.M का फुलफाम है मंगल और्विटर मिसन जिसे मंगल यान के नाम से भी जाना जाता है 5 नवंबर 2013 को ये भी आपको याद रख लेना है कि मंगल यान जो मिसन है कब लांच हुआ था 5 नवंबर 2013 को भारती अंतरिक चनुसंदान संग्ठन इसरो द्वारा प्रत्वी की कक्चा में लांच किया गया था और 24 सितंबर 2014 को मंगल की कक्चा में प्रिवेस हुआ था ठीक है तो कब हुआ था 24 सितंबर 2014 को सभी लोगों को याद रख लिना है बहुत ही महत्पून प्रस्ट मंगल यान से भी आपके बन सकती है भारत इस परकार अपने पहले प्रियास में मंगल की कक्चा में प्रिवेस करने बाला पहला देश बना था है ना पहला देश बना एह 24 मिलियन डॉलर की रिकॉर्ड कम लागत पर पूरा हुआ था तो सबी लोगों को याद रख लेना है कि मंगल की कक्चा में प्रिवेस करने बाला पहला देश बना था पहले प्रियास में कौन बना था तो भारत बना था और इसकी जो लागत थी वो 74 मिलियन डॉलर थी है न और ये कब लांच किया गया था तो 5 नवंबर 2013 को लांच किया गया था अगर M.O.M. का पूरा नाम पूछा जाता है तो मंगल और वीटर में संज जिसे मंगल यान के नाम से भी जाना जाता ठीक है बहुत बढ़िया यह तैसे कौनस्टर बनेंगे आपके M.O.M. को 24 सितंबर 2014 को सुबह है आठ 23 बजे मंगल की गख्चा में रखा गया अंत्रिक्च यान में पेलोड की रूप में 5 बेग्याने कुपकरणों की 15 किलो 33 पॉंड के साथ 1337 किलोग्राम 29 46 पॉंड का प्रिछे पंड रभ बमान था राश्टी अंत्रिक्च समाज ने व Mars Orbiter Mission Team को 2015 अंत्रिक्च पाइनियर पुरुषकार से भी समानित किया तो आपको याद रख लेना है राश्टी अंत्रिक्च समाज ने विग्यान और इंजिनिरिंग सेर्णी में Mars Orbiter जो Mission Team थी Mars मंगलयान Mission Team थी उसे 2015 में अंत्रिक्च पाइनियर पुरुषकार से समानित किया ये चीज भी आपको याद रखनी है दूर संचार और संसाधन प्रभंदन भारत अपने उपग्रहों के संचार नेटबर्क का उप्योग करता है भूमी प्रभंदन जल संसाधन प्रभंदन प्राकरतिक आपदा पूरवनुवान रेडियो नेटबर्किंग मौसम आपको ये सारे के सारे पता होनी चाहिए भूजल संबावेच छेत्रों का परी सीमन करना, बाल की मैपिंग, सूखे की नगरानी, भसेल की कटाई का अनुमान लगाना, और किर्षी उतपादन अनुमान प्राप्त करना, मतस्त नगरानी खनानादी इसमें सामल है अब बात कर लेते हैं रक्षा, रक्षा में देख लेते कैसे अंतरिक्ष का सहयोग है, भारती रक्षा मंतराला के एकिकरत रक्षा सेवा मुख्याला के तहते एकिकरत अंतरिक्ष सेल की स्थापना, सेन नुद्ध्योस्यों के लिए देश की अंतरिक्ष आधारत संपत्तियों का अधिक प्रभावी डंग से उप्योग करने और इन परी संपत्यों के खत्रों को देखने के लिए की गई है 14 सेटेलाइट्स के साथ जिसमें GCET 7A भी सामिल है बिसेश सेण उप्योग के लिए और शेश दोहरे उपगरहों के रूप में भारत में आकास में सक्रिय चोथे उपगरहों की संख्या है जिसमें करमसर भारती बायुसेना और भारती एसिया के बिसेस उप्योग के लिए उपगरह सामिल है जी सेट सेविन बन बिसेस रूप से भारती बायुसेना के लिए एक उन्नत सेन संचार उपगरह भारती नोसेना के जी सेट सेविन के समान है और G7A नेटवर्क के कैंदरित युद्ध छमताओं को बढ़ाएगा कौन सा? G7A और जो G7A बिसेश रूप से भारती वायुसेना के लिए को नत सेन संचार उपगरा है तो ये किस के लिए है? एक भारती वायुसेना के लिए G7A तो ये चीज़ आपको याद रखनी है ठीक है? अंत्रिक्ष केंदर पढ़ा देती हैं दोस्तो अब आपके प्रस्न पत्र में अंत्रिक्ष केंदर जरूर पूचे जा सकते हैं आपके परिक्षा में कि कौन सा अंत्रिक्ष केंदर कहां पर है? ठीक है? बिक्रम सारवाई अंत्रिक्ष केंद्र BSSC ये त्रवंद पुरम में है याद रखती जाना है तरल प्रिनोद प्रिनाली केंद्र LPSC ये त्रवंद पुरम में है 37 दबन अंत्रिक्ष केंद्र है जिसे हरी कोटा जाना जाता है ये हरी कोटा में है अन्द पर देश ठीक है इस रो प्रिनोधन परिसर ये महेंदर गिरी में है ठीक है ये कहाँ पर है महेंदर गिरी इस रो सेटेलाइट सेंटर ये बैंगलोर में है इस रो तो सभी को पता है कि इस रो का मुख्याल है बैंगलोर में है हैना अंत्रेक्ष अनुप्रियोग केंद इनको याद रख लिना अगर एक भी अगर आपका आएगा तो आपका एक नमबर बन जाएगा यहाँ सी National Remote Sessing Center इह हैदरावाद में है इसरो Inertial System Unit इह त्रुवंतपुरम में है बिकास और सेक्षिक संचार काई इह एहमदावाद ठीक है Master Control Facility होसन करनाटक में है इसरो Telemetry Taking and Command Network कहाँ पर है तो यह कहाँ पर है बैंगलोर में Electro of Texas System बैंगलोर के लिए प्रियोप साला है यह Indian Institute of Remote Sessing यह कहाँ पर है दहरादून में तो इस सारे के सारे जो आपके अंत्रिक्ष के अंधरे इनको याद रख लेना है है ना इसकी PDF आपको मिलेगी Telegram Group में Telegram Group में जुड़ने के लिए आपको Telegram App डाउनलोड करना है उसमें सर्च करना है IAS Study Trick ठीक है और अंत्रिक्ष के अंधर देखेंगे Entrix Corporation Isro Bangalore की मॉर्केटिंग साखा है बहुत एक अनुसंद्धान प्रियोग साला हमदाबाद में है राष्टिय बायूमंडली अनुसंद्धान प्रियोग साला गंड़ की आंधर प्रदेश में है उत्तरपूर्वी अंत्रिक्ष अनुप्रियोग केंद्र ए उमियम में है सेमी कंडक्टर, प्रियोग साला एक आँपर है, मोहली, भारति अंतरिक्ष विज्ञान और प्रोधी की सिंस्तान तिरुवन्थपुरम भारत का अंतरिक्ष विष्विध्याला है, इस अभी को याद रख लेना है इस लो कारिकरम, इस लो के जो कारिकरम है वो देखते हैं थुम्बा में इस्तित थुम्बा एककोटोरियल रॉकेट लाइंचिंग स्टेशन टी ए आर एल एस में शुरू हुआ ठीक है सैटेलाइट टेली कम्यूनिकेशन अर्थ स्टेशन एक जनवरी 1967 को एहमदाबाद में स्थापित किया गया यहां से अगर कॉस्चन आपका बनेगा कि सैटेलाइट कम्यूनिकेशन अर्थ स्टेशन कब इस्तापित किया गया तब आपका उतर होगा एक जनवरी 1967 में और कहां पर इस्तापित किया तब आपका उतर होगा एहमदाबाद में ठीक है भरत का पहला सोदेशी लगने वाला राकेट RH-75 बीस नमबर ढॉनी सो सथ को लाँच किया गया यहां से भी आपका question बनेगा कि भारत का पहला स्वधेशी लगने वाला जो rocket वो कौन सा है RH 75 है यह कब launch किया गया 20 नवंबर 1900 तो यहां से जितने भी fact में बता रहा हूं वो आप notes जरूर कर लेना यहां से question आपके बन सकती है आरबट 19 अप्रेल 1975 को पहला भारती उपग्रह लांच किया गया था यह से पूर्ब सोभिय संग से लांच किया गया था यह सभी को याद रख लिना आप से पूचा जाएगा कि पहला भारती उपग्रह कौन सा है तब आपका उत्तर होगा आरबट और किसके सहयोग से लांच क किये एफ प्रोजक्ट सेटिलाइट इंस्ट्रक्षन टेलीविजन प्रियोग के परिणाम सरूप हुगा कालकरम SITE दुनिया में सबसे बड़े समासास्त्री प्रियोग के रूप में पर्तिष्टित लगभग दो लाक लोगों को लाबान बित किया गया जिसमें छे राज्यों सेटिलाइट लांच भीकल 3 SLB 3 पहला भारत का पहला लांच भीकल है most important अगर आप से पूचा जाएगा कि भारत का पहला लांच भीकल कौन सा है तो तब आपका उतर होगा SLB 3 SLB 3 है ना लांच बाहन जो होता है वो होता है SLB 3 सभी को याद रखना है SLB 3 का दूसरा प्रायोग प्रिछेपन है रोहिनी उपगर है सपलता पूर्वक कक्छा में रखा गया 18 जुलाई 1980 भारती राश्टी उपगर है प्रणाली इनसेट 1 एको 10 अप्रेल 1982 को लांच किया गया था यह प्रणाली संचार प्रसारण और मौसंबिग्यान के लिए थी है ना भारती राश्टी उपगर है प्रणाली जो है कब लांच किया गया था है जो है 10 अप्रेल 1982 को इनसेट ए 10 अप्रेल 1982 को लांच किया गया था है प्रणाली संचार प्रसारण और मौसंबिग्यान के लिए थी काल करम देख लेते हैं 2 अप्रेल 1984 को पहला इंडियो सोवीयत मानव यक्त अंतरिक्छ मिशन शुरू किया गया था Most important दोस्तों अगर आपसे पूचा जाएगा कि पहला इंडो सोवीयत मानव यकत अंतरिक्छ मिशन कब शुरू किया गया था तब आपका उत्तर होगा 2 राकेस सरम अंत्रिक्ष में जाने वाले नांगरेकवने थी इसी समय है कई बार एक जाम में पूचा गया है तब आपका उत्तर होता है राकेस सरमा को यान रखनी पहला ओप्रेशन इंडियन रिमोर्ट स्थेसिंग सैटेलाइट आय जियो सिंक्रोनस सैटिलाइट लाँच वहिकल का पहला विकासात मकपडशेपन 18 अपरेल 2001 को स्री हरी कोटा से किया गया PSLB C11 ने 22 सक्टूबर 2008 को हरी कोटा से चंद्रियान फस्ट को सपलता पूर्वक लाँच किया गया याद रख लेना या भीकल कौन था तो कारिकरम में देख लेंगे 5 नवंबर 2013 को PSLB C25 ने सपलता पूर्वक हरी कोटा से मौर्स ओर्वीटर मिसन मंगल यान मिसन अंत्रिक्ष यान लाँच किया था अगर आप से पूचा जाएगा कि मौर्स ओर्वीटर मिसन या मंगल यान मिसन किस भीकल से लाँच किया गया था तो आपका उत्तर होगा PSLB 25 से लाँच किया गया था कब लाँच किया था 5 नवंबर 2013 को लाँच किया गया था ये चीज़ें आपको याद रख लेनी है ठीक है 15 फरवरी 2017 को PSLB C37 बर्क हास का 49 वा मिसन इसरो का पिर छेपन यान इसरो के कॉर्टो सेट इसरो टू स्रंकला के उपगरह का बजन 1714 किलोग्राम और दो इसरो नैनो उपगरहों जिसका नाम इनसेट इनस आइनस 1A 8.4 किलोग्राम और आइनस 1B 9.7 किलोग्राम और 101 नैनो उपगरह हैं भारत का नवीनतम जो संचार उपगरह जी सेट 17 को 29 जून 2017 को कोरो फ्रेंच गवाना से एरियन 5BA 238 में इनसेट जी सेट प्रिणाली में सामिल किया गया था हैना भारती का जो नवनतम जी सेट 17 है जी सेट 17 मेट्रोलोजिकल डेटा रेले के लिए उपयोग किया जाता है या तैयार करता है तो यहां से आपके छोटे छोटे क्वेस्टन जो आपसे हमेशा पूछे जाते हैं या अंत्रिक्ष बिग्यान से जो क्वेस्टन बन सकते हैं उनके बारे में दोस्तों हमने चर्चा की है अंत्रिक्ष बिग्यान का ये पार्ट हमारा थ्री था पहले पार्ट में हमने अंत्रिक्ष बिग्यान कों का परिचय पड़ा दूसरे पार्ट में हमने अंत्रिक्ष कारिकरम के बारे में महत्पूर्ण जानकारी दी हैना फिर तीसरे कारिकरम में और भी महत्पूर्ण जो बारे में भी जाना है ना जो भी भीकल बाहन थे उनके बारे में जाना तो इनके बारे में हमने सभी जो प्रस्ने हैं वो किये हैं अब एक वीडियो और आपका आएगा दोस्तो जिसमें हम आपको प्रस्ने करवाएंगे फिर आपका अंत्रिक्ष विग्ञान वाला टॉफिक क पर रियावरन साम कु साले सवा, साथ बजी, बाल विका, साथ पंद्रा पर, रात्ती नो बजी, फिर हिंदी साहिट का टेस्ट, फिर रात्ती साड़े ग्यारा बजी, करेंट अपएरस का टेस्ट, तो ये सारे कि सारे, जो है, लाइब किलासें चलती हैं, और साथ ही वीडियो के लिए वास इतना ही जाए हिंद।